हेलो दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का फिर से एक नए वीडियो के साथ स्वागत है। जो फल कटिंग कर रहा है, ये देखिए आज देखिए कितना मतलब रास्ते के बगल में ही फल कटिंग कर रहा है। ये मेन रोड है बगल में, इधर देख सकते हैं, इधर अच्छा रोड है। उसके बाद ये आज फल कटिंग कर रहा है। ये देखिए कैसे फल कटिंग कर रहा है। और आज का वीडियो में सिर्फ फल कटिंग दिखाऊंगा और कैसे रास्ते में फल रखा जाता है। तो चलिए वीडियो में बने रहिए और आपको दिखाता हूँ मैं फल कैसे कटिंग किया जाता है। ये देखिए फल दो कट चुका है और अभी एक और फल है पेड़ में, अभी और एक फल है ऊपर जो अभी कटिंग कर रहा है। अभी दो फल कट चुका है, दो फल को कटिंग कर चुका है और अभी मतलब फल अभी और है। इसी तरह मलेशिया में फल कटिंग किया जाता है। जितना भी मलेशिया में जनरल वर्कर आते हैं पाम प्लांटेशन का काम में, वो लोग को ज़्यादातर फल ही कटिंग करना पड़ता है। और ये देखिए फल कटिंग कर रहा है और बहुत ही आज गर्मी पड़ रहा है बहुत। मलेशिया में भी बहुत मतलब फल का भी सीज़न है और गर्मी भी बहुत पड़ रहा है। अभी ज़्यादा मतलब पानी नहीं हो रहा है, बारिश बारिश बहुत कम हो रहा है। ये जो पाइप लेके काट रहा है इसका नाम साबित है और इसी से फल कटिंग किया जाता है। अगर आप लोग मलेशिया पहली बार आते हैं और इसका नाम नहीं जानते हैं, जो फल कटिंग करने वाला दूसरे जगह छोटा रहता है वो पहाड़ बोलता है और यहाँ पर इसका नाम साबित बोलता है। और इसमें बहुत ही ज़्यादा धार होता है, इसमें बहुत ही ज़्यादा धार होता है और फल कटिंग करने में बहुत ही आसान होता है। ये देखिए कितना जल्दी जल्दी ये पत्ता सब कट जाता है, बहुत ही आसान होता है फल कटना। ज़्यादा पेड़ बड़ा नहीं है आज, मतलब मीडियम पेड़ है, बहुत ही मीडियम पेड़ है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है छोटा भी नहीं है।
और ये सब पेड़ में ज़्यादा फल रहता है, एक एक पेड़ में चार पांच फल रहता है, तो काटने में अच्छा लगता है। और इसमें मतलब फल ज़्यादा रहेगा तो सैलरी भी अच्छा आएगा। अगर हम लोग ज़्यादा फल कटिंग करेंगे और फल कटिंग ज़्यादा करेंगे तो उसमें फल मतलब हम लोग का सैलरी ज़्यादा आएगा, ज़्यादा रिंगित आएगा। जैसे अगर ऐसे नॉर्मल में हम लोग का चौबीस सौ पच्चीस सौ रिंगित आता है तो इसमें हम लोग का तीन हज़ार बत्तीस सौ तक रिंगित आ जाएगा सैलरी। लेकिन मेहनत का काम है, बहुत ही मेहनत का काम है, जो ये सब देख सकते हैं, बहुत ही मेहनत का काम है। तो चलिए, अगर अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल को वीडियो देखते देखते अगर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये देखिए फल कटिंग कैसे कर रहा है। और ये गाड़ी भी आ गया हम लोग को लेने के लिए, जो इसमें हम लोग काम करके जाते हैं। और इसी गाड़ी अभी आगे और भाई लोग काम कर रहे हैं, बंदे लोग, तो वो लोग को लेके लेने के लिए गया है। और ये पेड़ का फल कटिंग हो चुका है। तो चलिए, अगर अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो और पाम प्लांटेशन का जानकारी के इस यूट्यूब चैनल पर मैं पाम प्लांटेशन का जितना भी काम रहता है या वीज़ा से लेके पासपोर्ट से लेके हर चीज़ का मैं जानकारी डालते रहता हूं। तो चलिए, यूट्यूब चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोग का बहुत ही काम आने वाला है। मलेशिया के बारे में कोई भी जानकारी रहेगा तो मैं आप लोग को अपडेट देता रहता हूँ, कोई भी जानकारी रहता है तो छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी जानकारी आप लोग को मैं देते रहता हूँ। ये देखिए, ये पेड़ बहुत ही छोटा पेड़ है, इसमें बहुत ही मुश्किल पड़ता है, छोटा पेड़ में ज़्यादा दिक्कत होता है। देख सकते हैं पसीना पसीना हो गया, और पसीना हो जाने के बाद वो पाइप जो है रहता है बहुत ही स्लिप करता है। ये काटने का कोई भाज नहीं रहता है, अगर आपका कितना भी ताकत रहेगा तो भी आप नहीं काट सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही साबित बहुत बड़ा हो जाता है। बड़ा पेड़ के लिए ये साबित है, अगर छोटा पेड़ रहता है तो दिक्कत होता है। इसके लिए अलग कटिंग करने वाला पहाड़ होता है, उससे इसके लिए सही रहता है।